Film Code Name Tiranga में कहानी के स्तर पर फेल होने के बाद Ribhu Dasgupta बतौर निर्देशक भी फेल होते हैं, तो इसलिए क्योंकि उनके पास कहानी का सिर्फ एक विचार है। इस विचार पर उनकी लिखी कहानी और पटकथा बेदम है। 1975 में रिलीज हुई फिल्म चोरी मेरा काम में एक दृश्य है जिसमें शंकर बने अशोक कुमार का अपहरण होता है और उन्हें आंखों पर पट्टी बांधकर एक गुप्त स्थान पर ले जाया जाता है। बाद में शंकर अपने साथियों के साथ उसी जगह पर वापस आता है। वह फिर से अपनी आंखों पर पट्टियां बांधता है। पिछली बार उसने अपनी नब्ज गिननी शुरू कर दी थी और धड़कनों की गिनती के हिसाब से ही उसने रास्ते के मोड़ याद कर रखे हैं। वह फिर से अपनी धड़कनों की गिनती शुरू करता है और आंखों पर पट्टी बांधकर अपने साथियों को ठीक उसी जगह वापस पहुंचा देता है। सैंतालीस साल बाद यही दृश्य फिल्म Code Name Tiranga में दोहराने की कोशिश की गई है, लेकिन फिल्म का असल सार लेखक निर्देशक Ribhu Dasgupta शायद समझ ही नहीं पाए। ये भी एक संयोग ही है कि फिल्मकार अनुराग कश्यप की पाठशाला से निकले उनके दो शागिर्द एक ही दिन बॉक्स ऑफिस पर एक दूसरे के मुकाबले में हैं। अनुराग की बहन अनुभूति एमबीए करके फिल्म मेकिंग में आई और गैंग्स ऑफ वासेपुर में उनकी सहायक बनने के बाद अपनी पहली फिल्म डॉक्टर जी लेकर दर्शकों के सामने हैं। उधर फिल्में बनाने के अपने पारिवारिक पेशे को अपनाने वाले Ribhu Dasgupta भी अनुराग के शागिर्द रह चुके हैं। Film Code Name Tiranga Ribhu की बतौर निर्देशक चौथी फिल्म है। उनके निर्देशन की बानगी टीवी दर्शक धारावाहिक युद्ध और web series Bard of Blood में भी देख चुके हैं। अमिताभ बच्चन को वह दो बार निर्देशित करने का मौका पा चुके हैं और अपनी नई फिल्म के लिए Parineeti Chopra के हीरो के रूप में वह तलाश पाए तो Harrdy Sandhu को। Research and analysis wing raw के एजेंट हिंदी सिनेमा के बीते दस साल से पसंदीदा विषय बने हुए हैं और इसी सिलसिले की अगली कड़ी है film Code Name Tiranga. Film Code Name Tiranga एक ऐसे निर्देशक की बनाई फिल्म है जिसका बचपन पश्चिम बंगाल के भद्रलोक में बीता। उस बंगाल में जहां के बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपने उपन्यास आनंद मठ में वंदे मातरम नामक कविता लिखी। रविंद्रनाथ टैगोर ने इसे पहली बार अठारह सौ छियानवे में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में गाया। यह एक तरह का भावगीत है जिसमें कवि अपनी मातृभूमि की वंदना उसकी प्रकृति को याद करते हुए कर रहा है। आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे साल में हिंदी सिनेमा के कर्णधारों को इस कविता का भाव क्या समझ आता है, फिल्म Code Name Tiranga देखकर समझा जा सकता है। निर्देशक Ribhu Dasgupta ने इसे फिल्म में एक युद्ध गीत में तब्दील कर दिया है। अमिताभ बच्चन के साथ वह टीवी सीरीज युद्ध बना भी चुके हैं। ऐसी सोच वाले किसी लेखक निर्देशक की एक फिल्म में उम्मीद भी क्या की जा सकती है।
Film Code Name Tiranga दर्शकों की बौद्धिक क्षमता की हंसी उड़ाने वाली फिल्म है। नेटफ्लिक्स के लिए Parineeti Chopra को लेकर the girl on the train बनाने वाले Ribhu Dasgupta ने film code name Tiranga corona संक्रमण काल में बनाई है। लोकेशन तुर्की की है और कहानी का सिरा उन्होंने पकड़ा है दिल्ली में संसद पर हुए हमले से। हमले का मास्टरमाइंड यहाँ ओमार नामक आतंकवादी बताया गया है, जिसे पकड़ने के लिए रॉ की एजेंट दुर्गा अपनी पहचान बदलकर संयुक्त राष्ट्र के लिए काम करने वाले एक डॉक्टर को अपने प्रेम जाल में फंसाती है। वजह, इलाके में होने वाली एक शादी में ओमार आने वाला है और डॉक्टर उस शादी के प्रीतिभोज के मेहमानों की सूची में शामिल है। इसी प्रीतिभोज में रॉ एजेंट की पहचान खुलती है और अब तक आलिया भट्ट की फिल्म राजी की लकीर पर चलती रही फिल्म एक था टाइगर बन जाती है। नाम शबाना भी याद आती है और नीरज पांडे की ही वेब सीरीज स्पेशल ऑप्स भी। कहानी के स्तर पर फेल होने के बाद Ribhu Dasgupta बतौर निर्देशक भी फेल होते हैं, तो इसलिए क्योंकि उनके पास कहानी का सिर्फ एक विचार है। इस विचार पर उनकी लिखी कहानी और पटकथा बेदम है। फिल्म की लंबाई बढ़ाने के चक्कर में वह लंबे लंबे दृश्य गढ़ने की कोशिश करते हैं और दर्शकों को करीब सवा दो घंटे की फिल्म में फंसाए रखने में बार बार गच्चा खाते हैं। रिभु की पूरी कोशिश है कि वह किसी तरह Parineeti Chopra को एक्शन स्टार के रूप में स्थापित कर सकें। ऐसी ही कोशिशों में हाल ही में कंगना रनौत फिल्म धाकड़ में मात खा चुकी हैं। नकली एक्शन फिल्मों के चक्कर में ही विद्युत जामवाल और टाइगर श्रॉफ अपने करियर का तिया पांचा कर चुके हैं। Film Code Name Tiranga में एक एक्शन दृश्य तो ऐसा है जिसमें सिर्फ लोग मरते दिखते हैं, कौन उन्हें मार रहा है पूरे दृश्य में नहीं दिखता। यूं लगता है कि पर्दे पर कोई हिंसक वीडियो गेम चल रहा है और जिसका रिमोट निर्देशक किसी तरह दर्शकों के हाथ में थमाना चाहता है। Film Code Name Tiranga की अगली कमजोर कड़ी इसके कलाकारों का अभिनय है। Parineeti Chopra को इतने गंभीर किरदार में सोच पाना ही मुश्किल है। दूसरे, उन्होंने इस किरदार के हिसाब से खुद को ढालने में बिल्कुल मेहनत नहीं की है। तनाव के दृश्यों में सिगरेट पीने भर से रॉ एजेंट स्मार्ट नहीं दिख जाता। इसके लिए एक एजेंट जैसी कद काठी, शरीर सौष्ठव और फुर्ती भी जरूरी है। Parineeti Chopra की सोलो हीरोइन के तौर पर आखिरी हिट फिल्म कौन सी थी, अब याद भी नहीं रहता। उनकी अभिनय की सीमाएं हैं और जब रॉ एजेंट दुर्गा की तौर पर वह इन्हें लांघने की कोशिश करती हैं तो पकड़ी जाती हैं। स्लो मोशन में पिस्तौल से गोली निकलते समय रॉ एजेंट की आंखें मिंच जाने वाले दृश्य भी इस फिल्म में देखने को मिलते हैं और एक आतंकवादी को अपने मोबाइल से फोन करते रॉ के दूसरे नंबर के अधिकारी भी Parineeti Chopra के अलावा Harrdy Sandhu ने भी film Code Name Tiranga में अपने अभिनय से काफी निराश किया है। फिल्म की एक कव्वाली को गाते समय गर्दन की नसें तान देने वाले Harrdy Sandhu पूरी फिल्म में अदाकारी के समय तनकर खड़े भी नहीं हो पाते हैं। सहयोगी कलाकारों की फिल्म में लंबी फेहरिस्त है। Shishir Sharma के संवादों की मिक्सिंग करते समय रिवर्ब का इतना ज्यादा इस्तेमाल किया गया है कि कई बार तो समझ ही नहीं आता कि आखिर वह बोल क्या रहे हैं।
रिवर्ब साउंड एडिटिंग में इस्तेमाल होने वाला एक टूल है जिससे आवाज में भारीपन और उसमें एक तरह की गूंज सा असर लाया जाता है। Rajit Kapur का काम बढ़िया है, लेकिन Sharad Kelkar को एक आतंकवादी के रूप में कुछ खास करने को नहीं मिला। Dibyendu Bhattacharya एक जैसे किरदारों में दिखकर अब टाइप कास्ट हो चले हैं। दर्शक उन्हें पसंद करते हैं, लेकिन ये पसंद कितने दिनों तक कायम रहेगी, इसका फैसला दिव्येंदु को खुद करना है। Movie review. Code name Tiranga. कलाकार Parineeti Chopra, Harrdy Sandhu, Sharad Kelkar, Dibyendu Bhattacharya, Shishir Sharma, Rajit Kapur और सव्यसाची भट्टाचार्य आदि। लेखक Ribhu Dasgupta, निर्देशक Ribhu Dasgupta, निर्माता Reliance Entertainment, T-Series और Vivek Agrawal. Release date 14 October 2022। Rating एक बटा पाँच।